Hey everyone, welcome to my channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, ये है पार्ट नंबर टू, जहाँ पर मैं आप लोगों के लिए जो yojna magazine है उसको कर रहा हूँ डी कोड। इस वाले सेशन में हम लोग जून से लेकर दिसंबर 2022 तक की yojna मैगजीन्स को डिकोड करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पिछले सेशन में भी बताया था कि आप लगभग लगभग 10 सवाल इस मेरी तीन पार्ट की सीरीज़ से एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसके साथ साथ आप में से काफ़ी सारे लोग मेरे साथ इकोनॉमी की भी थ्री लेक्चर सीरीज़ के अंदर जुड़े हुए हैं और कुछ काफ़ी लोगों ने मेरी पॉलिटी भी करी है। जिन्होंने नहीं देखी हो, ऊपर एक बटन होगा आई वाला, वहाँ पे जाकर देख सकते हैं। Do not forget to like, share and subscribe to our channel. Let's get started. चलिए गाइस, देखो जुलाई मंथ की अगर आप ऐसे yojna देखते हो, है ना, जुलाई मंथ की अगर आप yojna देखते हो तो आपको दिखता है ट्राइबल्स इन इंडिया। ठीक, जो ट्राइबल्स इन इंडिया है ये अलग अलग स्टेट के ट्राइब्स के ऊपर भी फोकस करती है। ठीक है, तो वो वाले जो अलग अलग ट्राइब्स हैं वो तो आप ऑलरेडी कवर अप करोगे। यहाँ पर आपको जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें देखने को मिलती हैं, आपको सबसे पहले आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 के बारे में मेंशन देखने को मिलता है that it it empowered the government of India for making special provision for the scheduled tribes. इसके साथ साथ scheduled caste and scheduled tribes prevention atrocities act of 1989, काफ़ी सारे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर directly scheduled caste and scheduled tribe prevention atrocities act 1989 को स्पेसिफिकली मेंशन किया जाता है। ठीक है, और आप लोग भी इसको एक्स्ट्रा पढ़ के जाओगे। इसके साथ साथ scheduled tribes and other traditional forest dwellers act 2006, ये करंट अफेयर में भी था और इसको भी आप लोगों को कवर अप करना है। इसके साथ साथ चाहे वो हमारी national commission for scheduled tribes हो या national commission for scheduled caste हो, ये तो आप लोगों ने कवर किया ही होगा। ठीक, now let's focusing on article number 46। Article number 46 के ऊपर अगर हम लोग फोकस करें तो article 46 of the constitution provides that the state shall promote with special care the educational and economic interest of the weaker section of the people and in particular scheduled caste and scheduled tribes, and shall protect them from social injustice and all forms of exploitation. ठीक, यहाँ पर कुछ और छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में मेंशन किया गया कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए हम लोगों ने काफ़ी सारे वॉच डॉग्स भी बनाए हैं, जिनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट और मेजर जो वॉच डॉग है वो है हमारा NCST, जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है to protect the right of tribal people and ensure the responsibilities of different institutions of their welfare. ठीक है, इसके साथ साथ जब आप आगे बढ़ते हो तो एन सी एस टी ने 10 एरिया आइडेंटिफाई किए हैं, 10 area of policy and investigation identify किए हैं जिनके ऊपर फोकस करना है, जैसे फॉरेस्ट राइट हुए, ठीक है, माइनिंग रिलेटेड इश्यूज हुए, फाइनेंशियल इश्यूज हुए, grievance redressal, inclusion, health, nutrition, education, legal things. तो ये सारी की सारी चीज़ें भी आइडेंटिफाई की गई हैं। तो ग्रीवियंस रिड्रेसल के लिए N C L, N C S T ही वो बड़ा काम कर रही है। ठीक, यहाँ पर नीचे आते हो तो आपको मिलता है यहाँ पे जात्रा भगत जी के बारे में। यहाँ पे आपके लिए एक सवाल बन सकता है मॉडर्न इंडिया से, याद रखना, हुए वो हुआ Jatra Bhagat. Jatra Bhagat was the founder of Bhagat movement जो छोटा नागपुर प्लेटू झारखंड के अंदर चला था। Jatra guided his fellow mates to disobey regulation imposed by the British rules. इनके जो फॉलोअर्स थे उनको तना भगत के नाम से जानते थे और 1921 के अराउंड, 1921 के around they were also a part of non cooperation movement. Very important part, very important article. यहाँ पर आपको ये चीज़ पता लगी कि जात्रा भगत जी और उनके साथी लोग भी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट थे। तो एनसीएम से अगर सवाल आता है तो आप यहाँ पर सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, इसके साथ साथ एक और नाना जगताप जी के बारे में भी मेंशन देखने को मिलता है हम लोगों को। नाना जगताप जी एक भील ट्राइबल लीडर्स हैं जो कि नाइनटीन, 1857 की जो अपराइजिंग थी, जो रिवोल्ट था, उसके अंदर उन्होंने एक इम्पॉर्टेंट रोल निभाया। Nana Jagtap led his followers in the battle against British forces at Bijagarh. He was captured by the Britishers and martyred at Khargone, Madhya Pradesh. तो यहाँ पर हम लोगों को दो पर्सनैलिटीज़ के बारे में पता लगा, एक तो नाना जगताप जी के बारे में जिनका रिलेशन अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई से है, और पीछे आप देखो यहाँ पे हमें भगत जी के बारे में पता लगा, जात्रा भगत जी के बारे में, जिनका रिलेशन हमारी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ है। ठीक गाइस, देखो डू you know वाले सेक्शन में यहाँ पर सेंटर किस तरीके से शेड्यूल्ड ट्राइब्स के वेलफेयर के ऊपर फोकस करती है उसके बारे में बात हुई। तो जैसे कि आप लोगों ने पिछली वाली वीडियो के अंदर भी सब कुछ पॉज करके एक बार ही देखा, उसी तरीके से आप लोग देखोगे scheduled tribes and component of development action plans for S T. ठीक, इसके बारे में आपको यहाँ पे चीज़ें कुछ देखने को मिलती हैं। ठीक, फिर special fund for P V T Gs, particularly vulnerable tribal groups. Now do remember this thing कि जो पी वी टी जीज हैं उनके बारे में कहीं पर कोई भी मेंशन नहीं है, ना ही संविधान में, ना ही इनकी कोई डेफिनेशन है। Basically these are the vulnerables of the vulnerable. ठीक है, these are vulnerable of the vulnerable. Currently 75 PVTG identified हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा उड़ीसा के अंदर हैं।
ठीक, इसके साथ साथ यहाँ पे आ जाओ, national scheduled tribes finance and development cooperation, ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर काम करती है। एलिजिबल एसटी लोगों को कंसेशन रेट पे लोन प्रोवाइड कराने का काम है इसका, जिससे कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर सकें या कुछ भी इनकम जनरेशन एक्टिविटीज़ की जा सकें। Centre Eklavya model residential school भी बनाए जा रहे हैं ट्राइबल बच्चों के जो एजुकेशन गैप है उसको भरने के लिए। क्लियर एवरीवन? देखो भाई, इसी महीने के अंदर आपको कुछ और चीज़ें देखने को मिलती हैं, जैसे आपको जल शक्ति अभियान देखने को मिलता है। ठीक, नाउ गाइस, जल शक्ति अभियान वैसे भी इम्पॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया था कि जल शक्ति अभियान के अलग-अलग आपको फेजेस देखने को मिले हैं। हम लोगों ने पिछली वीडियो के अंदर भी इस पर्टिकुलर चीज़ को कवर अप किया था, जल शक्ति अभियान को। 2019 के अंदर जल शक्ति अभियान की स्टार्टिंग हुई, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी कि हम लोग एक time bound, mission bound water conservation strategy हम लोग लेकर आने की कोशिश करेंगे, जिसके अंदर फोकस वाटर कंजर्वेशन पे किया गया, जो ऑलरेडी हमारे पास चीज़ें हैं उनको रिस्टोर करने के ऊपर किया गया, जो हमारे पास पुरानी चीज़ें उनको रीयूज़ करेंगे हम लोग, एफॉरेस्टेशन कराएंगे, ठीक, और वाटर शेड डेवलपमेंट करेंगे। तो इन चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया गया, किसके अंदर? जल शक्ति अभियान के ऊपर। ठीक है, जल शक्ति अभियान एक और इम्पोर्टेंट पोर्शन हो जाता है yojna magazine से। ठीक है, 2019 के बाद आप देखो 2021 वाला जो आपका जो प्रोजेक्ट है, मैं जूम कर देता हूँ एक बारी, ठीक, उसकी कैंपेन लाइन थी catch the rain where it falls when it falls. भाई बारिश जहाँ हो रही है बस हमें बारिश को यूटिलाइज करना है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग को यूटिलाइज करना है, और उसके लिए एम जी नरेगा, अमृत, कैंपा फंड्स जैसी चीज़ों का भी सहारा लिया गया। ठीक, तीनों इंपॉर्टेंट है, एम जी नरेगा, अमृत और कैंपा फंड। जो कैंपेन है इसको इम्प्लीमेंट नेशनल वाटर मिशन के अंडर किया जा रहा है। यहाँ पर रेन वाटर हार्वेस्टिंग पे फोकस किया जा रहा है, यहाँ पर जियो टैग किया जा रहा है, जितनी भी वाटर बॉडीज़ हैं उनको जल शक्ति केंद्र बनाए जा रहे हैं, यहाँ पर एफॉरेस्टेशन की जा रही है और लोगों को अवेयर भी कराया जा रहा है। करेंटली 2022 का जो जल शक्ति अभियान है वो तीन और चीज़ों के ऊपर फोकस करता है, spring shed development and management, wetland development and management, catchment area protection and development. इसी के अंदर अमृत सरोवर भी बनाई जा रही है। 75 water bodies will be created और रेजुविनेटेड इन एवरी डिस्ट्रिक्ट। ध्यान रखना, क्या है ये, क्या कर रहे हैं यहाँ पर? हमारे देश में आज़ादी का अमृत महोत्सव बन रहा है ना, 75 साल हमारी आज़ादी के, तो उसी से ही link 75 water bodies will be created और रेजुविनेटेड इन एवरी डिस्ट्रिक्ट। अब इसको लिंक करो, डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स पिछली, पिछली वीडियो में कराई थी, वहाँ पर भी हम लोग 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स बना रहे थे। ठीक है, ऐसे आपने लिंक करना है। इसके साथ साथ we are focusing on nature based solution for urban water management. यहाँ पर दो चीज़ों के ऊपर ध्यान दिया गया कि सबसे पहले तो the world understood the power of nature wherein ecosystem supports all life on earth, मतलब वन हेल्थ मूवमेंट को यहाँ पे रिलेट किया गया। यूनाइटेड नेशंस ने 2021 से 2030 के दशक को United Nation on ecosystem restoration declare किया है। याद रखना, प्रीलिम्स के अंदर कभी भी इससे सवाल बन जाएगा। इसके साथ साथ आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लाइफ मूवमेंट लॉन्च करा था। L I F E life, life क्या है भाई? What is life movement, what is life mission? Life का मतलब है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट। क्या है? लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, कि हम इंसान उस तरीके से जिएं जो कि सस्टेनेबल वे ऑफ लिविंग हो, जिससे एक एनवायरनमेंट सस्टेनेबल हम लोग जीवन जीने की शैली अपना पाए। ठीक, what we are doing, we are promoting environmentally conscious lifestyle that focus on mindful and deliberate utilization instead of mindless and destructive consumption. जैसे आप वाटर को यूटिलाइज कर रहे हो, है ना, ब्रश कर रहे हो तो ज़बरदस्ती टैप खोला हुआ है, तो आप बिल्कुल माइंडलेस कंजम्पशन कर रहे हो पानी का। माइंडफुल कंजम्पशन है कि भाई पानी को थोड़ा लिमिटेड वे में हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। मूविंग ऑन, यहीं पे आपको प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के बारे में भी एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल देखने को मिला। 2015 के अंदर इसे लॉन्च किया गया था to increase irrigation facilities, promote micro irrigation and support development of water conservation and recharge structures. State government भी इसे अपनी अपनी अलग अलग इरिगेशन स्कीम इम्प्लीमेंट कर रही हैं। जल शक्ति मंत्रालय के साथ सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड भी एक्विफर रेजुविनेशन के ऊपर काम कर रही है, वाटर कंजर्वेशन के ऊपर, आर्टिफिशियल रिचार्ज के ऊपर, और एमजी नरेगा भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई yojna very important for the examination, इसको भी याद रख लेना। पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट ये क्या है दोस्तों? पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट का मतलब है कि हम लोग ऐसे ग्रुप बना रहे हैं वाटर यूजर्स के, खासकर फार्मर्स के, In a formal body for the purpose of managing parts or whole of an irrigation system. पूरे इरिगेशन सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए कुछ फार्मर्स या कुछ वाटर यूजर्स की हम लोगों ने एक बॉडी बना दी। इन बॉडीज़ को वाटर यूज़र एसोसिएशन के नाम से जानते हैं। They are known as water user association, और इनको पानी पंचायत या पानी समितियों के नाम से या इरिगेशन कोऑपरेशन के नाम से भी हम लोग जानते हैं। ठीक, क्लियर? बाकी पॉज करना, एक बारी रीड आउट करना। मूविंग ऑन, नो अगली mission, what is this mission, ये क्या है? नाउ ये मिशन एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है। It is one of the nine mission जो प्रधानमंत्री की science technology innovation advisory council के अंदर काम कर रहा है, under the office of P S A, principal scientific adviser, executed at Invest India, National Invest, Investment Promotion and Facilitation Agency. The Agni mission focuses on helping to capture the value of Indian technology, assisting Indo-, Indian innovation, engage key national priority designated of the office, the domain ranging from human development through ecological sustainability to public safety. Main काम क्या है? इनोवेटर्स और अडॉप्टर्स के बीच में जो गैप है उसको फुलफिल करना, स्केलेबल इम्पैक्ट जनरेट करना, अ, मतलब जो ग्राउंड लेवल से इनोवेशन प्रमोट करना सब लोगों के अंदर और लोगों को सपोर्ट करना। ठीक, ये इसका मेन काम है। किसका? अग्नि मिशन का। ठीक, यहाँ पे आज सेंटर वाटर मैनेजमेंट इनमें सी डब्ल्यू एम आई के ऊपर अभी आप लोग फोकस करोगे। ठीक, इसको याद रख लेना। Wash technique is very important. ठीक है, क्लियर? वॉश टेक्निक को नहीं भूलना है दोस्तों, wash technique is very important. ठीक, सी डब्ल्यू एम आई मैंने आपको बता दिया, ये ऑलरेडी हम लोग काफ़ी सारे सेशंस में ऑलरेडी कर चुके हैं। कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स के नाम से हम लोग इसे जानते हैं, कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स, ये आपको देखना है। U N double C D very important, इसको एक बार आपको देखना है। और पंचअमृत जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट के अंदर हम लोगों ने कुछ चेंजेस लेकर आए थे कॉप 26 ग्लासगो के अंदर, उनको भी आपको एक बारी रिवाइज करना है, पंचअमृत और U N double C D. क्यों? क्योंकि इनके बारे में भी आपको इस आर्टिकल के अंदर स्पेसिफिकली देखने को मिल जाता है। कुछ और चीज़ें जो आपको ये आर्टिकल के अलावा आपको देखने को मिलती हैं, बताया गया इस आर्टिकल के अंदर that these efforts will play an important role achieving the international commitments, जो इंडिया ने इंटरनेशनल कमिटमेंट किए हुए हैं नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस के अंदर। जैसे कि भाई हम लोग कार्बन सिंक बनाएंगे 2.5 से 3 बिलियन टन का of C O two equivalent through additional forest and tree cover by 2030।
26 मिलियन हेक्टेयर। अब guys U N F triple C के अंदर हम लोगों ने बोला कि, कि 2.5 से 3 बिलियन टन CO2 इक्विवेलेंट हम लोग 2030 तक ट्री कवर क्रिएट करेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ हम लोग 26 मिलियन हेक्टेयर की डिग्रेडेड लैंड को भी 2030 तक न्यूट्रलिटी टारगेट्स के अंदर जो U N double C D convention जो है कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन वाला, United Nation convention to combat desertification, उसके अंदर 26 मिलियन हेक्टेयर की ज़मीन को 2030 तक हम लोग रिस्टोर करेंगे, ठीक। We will halt the biodiversity loss by 2030 under convention on biological diversity and sustainable development goal. और जो पंचअमृत के टारगेट कॉप 26 के अंदर लिए गए ग्लासगो में 2021 के अंदर, हमने प्रॉमिस किया कि कार्बन एमिशन 1 बिलियन टन से रिड्यूस कर देंगे बाय 2030, 50% अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट को रिन्यूएबल एनर्जी से फुलफिल करेंगे by 2030, non fossil fuel energy capacity 500 gigawatt होगी हमारी बाय 2030, और 2070 तक कार्बन न्यूट्रल हो जाए, कार्बन न्यूट्रल मतलब नेट जीरो एमिशन पे हम लोग आ जाएंगे। मतलब जितना हम लोग एमिट कर रहे होंगे उतना ही हम लोग स्टोर करेंगे। The programme is expected to be executed through the state forest department. यहाँ पर नोडल एजेंसी के रूप में काम करेंगे प्रोजेक्ट के हिसाब से। तो एडिशनल कार्बन सिंक कवर बनाएंगे, रिस्टोर करेंगे लैंड को। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके अपकमिंग प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए। इसके साथ साथ गाइस मैंने आपको जैसे कि ऑलरेडी बताया कि जल जीवन मिशन आपको मिस नहीं करना है। जल जीवन मिशन इस कमिंग अपकमिंग प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है। कुछ चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी इसके बारे में पढ़ रही हैं कि यह 2024 में लॉन्च हुआ, 2019 में लॉन्च हुआ, 2024 में टैप कनेक्शन हम लोगों को हर हाउस होल्ड को प्रोवाइड कराना है। इसके अंदर मिनिस्ट्री के हिसाब से 60% तो अभी तक भी अचीव हो चुका, हो चुका है इसके अंदर, ठीक है, कि भाई रूरल विमेंस को अब ज़्यादा दूर चलना नहीं पड़ेगा, है ना, अब वो अपने घर के अंदर ही पानी की सुविधाएं ले पाएंगी, ठीक। और जल जीवन मिशन जल शक्ति मिनिस्ट्री यहाँ पर ऑपरेट कर रही है। इसके अंदर ये भी है कि जो ग्रे वाटर, जो वेस्ट वाटर है, उसको भी हम लोग यूटिलाइज़ करना सीखेंगे, उनको ट्रीट करेंगे, उनको यूटिलाइज़ करेंगे।
ठीक, फंडिंग पैटर्न वैसे अगर देखोगे तो यहाँ पर जनरली 50-50 रहने वाला है general funding pattern. Special state में 90-10 और यूनियन टेरिटरी में 100% सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। तो ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के रूप में हमारे सामने आती है। ठीक, तो जल जीवन मिशन जो है ये दो तरीके से लॉन्च हुआ। एक आप इसमें अर्बन ले सकते हो और फिर आप एक रूरल ले सकते हो, है ना कि भाई। तो जो रूरल वाला मिशन है उसके अंदर ये कि भाई पचपन लीटर, फिफ्टी फाइव लीटर्स, सॉरी, जो अर्बन वाला है, अर्बन वाला जो मिशन है उसके अंदर ये है कि भाई फिफ्टी फाइव लीटर्स, पचपन लीटर पानी पर पर्सन पर डे हम लोगों को प्रोवाइड करना है। ठीक, और जैसे अर्बन वाले के अंदर है वैसे ही सेम रूरल वाले के अंदर भी हम लोगों ने इसी के अंदर यही टारगेट रखा है कि 2024 तक, 2024 तक हम लोगों को टैप वाटर कनेक्शन सब लोगों को प्रोवाइड कराना है। ना अगस्त के महीने की अगर आप yojna के अंदर आते हो, बात होती है यहाँ पे लिटरेचर एंड आज़ादी के बारे में। ठीक है, यहाँ पे आज़ादी से रिलेटेड कुछ इम्पोर्टेंट, अ, लिटरेचर के बारे में बात हुई। कुछ एक्ट्स के बारे में यहाँ पर स्पेसिफिकली मेंशन किया, जैसे कि आप देखोगे कि ड्यूरिंग कॉलोनियल रूल जो प्रिंटिंग प्रेस और न्यूज़पेपर थे वो एकदम ग्रो हुए और first Indian rather Asian weekly newspaper था हिक्की का बंगाल गजेट, जिसको जेम्स ऑगस्ट तक एड-, एडिट करते थे। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी 1780 को यह हमारे सामने आया। ठीक, company had occupied large part of India in 1757 after the defeat of Nawab Sirajuddaula in war of Plassey. Warren Hastings जो first governor general of India थे, उनको अपॉइंट किया गया कंपनी के द्वारा 1773 में, and he crushed the gazette within 2 years, thereby ceasing its publication from 30 March 1782। ठीक, बहुत सारे लॉज आए टू कंट्रोल द प्रेस। यहाँ पे Lord Wellesley governor general enacted the first censorship press act of 1799, regulation 3 of 1818 under which Lala Lajpat Rai ji को मांडले जेल बर्मा भेज दिया गया था। और भी licensing regulation act, press act 1835, Charles Metcalfe act, licensing act 1857, ये भी ब्रिटिश कॉलोनियल रूल के अंदर ही लगे थे। ठीक है, पयाम ए आज़ादी एक उर्दू पेपर था जिसके एडिटर थे मिर्ज़ा बेदार बख्त। उन्होंने सपोर्ट किया था first war of Indian independence को एटीन, 1857 में। It is believed that he was publicly hanged And the readers of this paper from whose houses its issues were found, they were also punished by the company. फिर 1858 के अंदर सेडिशन एक्ट 124 ए इनएक्ट किया गया टू सप्रेस द आइडियाज़, और बाल गंगाधर तिलक जी को इसी के अंदर 6 साल के लिए इम्प्रीजन कर दिया गया। और उनका एक अखबार था जिसका नाम था Kesari, it was subject to the prosecution. ठीक, ये सारी की सारी चीज़ें yojna magazine ने मेंशन करी। फिर freedom struggle in central India के बारे में बात करें तो यहाँ पर कुछ कुछ फ्रीडम स्ट्रगल आपके लिए एग्ज़ाम के लिए ज़रूरी हो जाती हैं। ध्यान से आप लोग सुनना और उनको कवर भी करना, पढ़ना भी। ठीक, यहाँ पे बताया गया कि जो 1857 की ट्राइब जो रिवोल्ट थी उससे पहले भी बहुत सारे ट्राइब्स ऑलरेडी रिवोल्ट्स कर चुके थे अलग-अलग इलाकों में। जैसे ट्राइबल अपराइजिंग उस समय पर सबसे ज़्यादा हुई। ठीक, जैसे मैं मेन देखते हो आप हलबा रिबेलियन, सबसे नीचे वाला पैराग्राफ 1774 से लेकर 1779 तक, 1774 1779 तक यहाँ पर हलबा रिबेलियन हुआ था। ठीक, to capture Bastar the Britishers with the help of king of Jaipur Jaipur and the younger brother of king of Bastar formed a joint army और उन्होंने अटैक किया। ठीक, दे अटैक्ड अजमेर सिंह। अजमेर सिंह की जो आर्मी थी ऑफ हलबा ट्राइब्समैन, उन्होंने ब्रिटिश आर्मी को हरा दिया था। ठीक, इसके साथ साथ और भी कुछ कुछ रिबेलियन चलते रहे, छोटे मोटे बड़े बड़े। ठीक है, तो उनके बारे में भी यहाँ पे लिख के दिया, पॉज करना, देखना। ठीक, क्लियर। चलो, यहाँ पर जैसे आप देखोगे भूमकाल्स ऑफ बस्तर, यहाँ पर आपको नारायण सिंह जी के बारे में बात देखने को मिलेगी, तो ये भी आपको पढ़ना है। इसके साथ साथ जंगल सत्याग्रह, जंगल सत्याग्रह छत्तीसगढ़ के अंदर 1922 में लॉन्च किया गया था, in a place named Nagari of Dhamtari district. एक यूनिक नेम है पूरी की पूरी फ्रीडम स्ट्रगल में। The tribes had staged the satyagraha against authority, क्योंकि उनको कम वेज मिल रही थी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा, और उन्होंने बैन लगा दिया था on carrying woods for use in cooking at home. Britishers ने बैन लगा दिया था। ठीक है, धीरे धीरे आप देखो ये नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के साथ लिंक होती है। ठीक, चलो फिर यहाँ पर एक व्यक्ति हैं, इम्पॉर्टेंट हैं, काजी नजरुल इस्लाम।
He was a major icon of the national movement in Bengal and he was a leading poet of the freedom movement in the long decade. तो बस आपको एक नाम बताया है कि अगर एग्जामिनेशन में ये नाम यूज़ हो तो आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। He had an important role. Now moving on, देखो yojna magazine सितंबर मंथ की जो थी उसमें बहुत कुछ था नहीं नेशनल लेवल पे, क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख से बिलोंग करता था। बट हाँ, यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पोर्शन मिला वो आपको लेवेंडर को लेकर मिला, जिसको हम लोग पर्पल रिवॉल्यूशन के नाम से भी जानते हैं, लेवेंडर रिवॉल्यूशन। ठीक, the true lavender is a small town, it is small evergreen sub shrub commercially cultivated in many parts of the world. अपने एसेंशियल ऑयल्स के लिए काफ़ी फेमस है, कमर्शियली यूज़ होती है। बहुत पिछले काफ़ी समय से लगातार सी एस आई आर इसके ऊपर रिसर्च भी कर रही है और यहाँ पर इसको हम लोग अलग-अलग जगह पे ग्रो भी कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर के तो मैक्सिमम पार्ट में ये हम लोगों को देखने को मिल जाएगा और इसने पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं तो एक आर्टिकल देखने को मिलता है, where sky is not the limit. ठीक, यहाँ पर इसरो के बारे में बात हुई कि what is the ISRO doing, space application के अंदर इसरो क्या कर रहा है, खासकर जो हमारा Satish Dhawan centre for space sciences है उससे रिलेटेड। नाउ यहाँ पर आपको एक चीज़ याद होगा कि एक हम एक हमारे लिए एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है डार्क, डार्क टूरिज्म या डार्क ऑब्जर्वेटरीज जो हम लोग बना रहे हैं। ठीक, यहाँ पर हम लोग टूरिज़्म बना रहे हैं जहाँ पर लद्दाख के अंदर हम लोग इजीली स्काई को ऑब्जर्व कर पाएंगे, तो हम लोग उसको डार्क स्काई रिजर्व के नाम से भी जानते हैं, डी एस आर। लद्दाख के अंदर बन रहा है, इंडिया का पहला डार्क स्काई रिजर्व होगा और ये हानले के अंदर बनाया जा रहा है लद्दाख में। वो हानले से रिलेटेड एक और आपको न्यूज़ देखने को मिलती है हानले स्पेस ऑब्जर्वेटरी के बारे में। It is an Indian astronomical observatory जो लद्दाख के अंदर है। यहाँ पर आपको clear sky, minimal light pollution, कोई बैकग्राउंड एरोजॉल्स नहीं, ड्राई एटमॉस्फेरिक कंडीशन, ये सब देखने को मिलती हैं। तो ऑब्जर्वेशन के लिए ये बहुत बेहतरीन बन जाती है। ठीक है, the highest peak in Dikpa Ratsa Ri is at the altitude of 4517 metres, जिसको हम लोग माउंट सरस्वती के नाम से भी जानते हैं। यहीं पे आपको हिमालयन चंद्र टेलीस्कोप भी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट पोर्शन है, आपको कवर अप करना है। मूविंग ऑन गाइस, अक्टूबर की yojna बात कर रही है हमारे इकोसिस्टम के बारे में, फोकसिंग ऑन आवर इकोसिस्टम।
है ना भाई। इंडिया एक मेगा बायोडाइवर्सिटी वाली कंट्री है जहाँ पर हमें अलग-अलग टाइप ऑफ क्लाइमेट थिंग्स देखने को मिल जाएंगी, अलग-अलग टाइप ऑफ ट्रीज, अलग-अलग टाइप्स ऑफ बायोस्फीयर्स, सब चीज़ इंडिया में देखने को आपको मिल जाती हैं। यहाँ पे मेंशन आया गोल्डन लंगूर का, तो आप लोग गोल्डन लंगूर के बारे में पढ़ के जाओगे अपने एग्जामिनेशन के लिए, है ना भाई। बताओ जो गोल्डन लंगूर है वो आई यू सी एन की अगर हम लोग लिस्ट के बारे में बात करें, आई यू सी एन की कैटेगरी के बारे में बात करें, तो ये आता है एंडेंजर्ड स्पीसीज़ के अंदर। It is an endangered species, ठीक है, याद रखना। इसके साथ साथ इंडिया की कोस्ट लाइन के बारे में बात हुई, 7516.6 किलोमीटर की मेनलैंड है। And Lakshadweep and Andaman and Nicobar islands. Country has eighteenth largest exclusive economic zone, total of 2.37 million square kilometre. Indian Ocean region के अंदर India is one of the highest marine biodiversity country, ठीक। इसके साथ साथ ओशन सेफ गार्ड के बारे में बात हुई कि हम किस तरीके से अपने ओशियंस को सेफ गार्ड कर सकते हैं, ठीक है। इस आर्टिकल को स्क्रीनशॉट लेना और इस आर्टिकल को एक बार रीड आउट करना। यहाँ पर आपका एनवायरनमेंट से कुछ सवाल बन सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लेयर्स ऑफ ओशन डेप्थ के बारे में बात हुई, जैसे व्हाट इज़ एबिसल जोन, ये आपने पढ़ा होगा, है ना। It is the deepest point in the जो deep abyssal zone lies on the ocean floor, lies the ocean floor, below the ocean floor, basically ocean floor के भी नीचे। और मारियाना ट्रेंच जो जापान के अंदर है वो डीपेस्ट पॉइंट है। खास बात यह है कि यहाँ पर जो वाटर टेम्परेचर है, है यहाँ पर वो हमेशा अबव फ्रीजिंग पॉइंट रहता है and the pressure is beyond imagination. पर फिर भी हमें यहाँ पे हार्श एडवर्स क्लाइमेट के अंदर कुछ इन्वर्टिब्रेट्स देखने को मिल जाते हैं, ठीक। And ocean also play a very important role in maintaining ecological balance of carbon, nitrogen and phosphorus cycle. Land waste जब ओशन में डंप होता है तो हमारे ओशंस को ज़्यादा नुकसान होता है। इसके साथ साथ आपको ये देखने को मिलता है समुद्रयान मिशन के बारे में। Samudrayaan mission comprises automatic, automatic manned sub submersible vehicle, जिसको 3 लोग इसके अंदर करीबन 6000 मीटर की डेप्थ पे समुद्र के नीचे जाएंगे। इसके अंदर बहुत सारे साइंटिफिक इक्विपमेंट होंगे और एक्टिव एक्सप्लोरेशन यहाँ पर 12 घंटे का रहेगा। But in case of emergency it can remain operation for up to 96 hours. क्या गजब स्ट्रेंथ हम लोगों ने बनाई है। और ये जो समुद्रयान मिशन है इसका जो बेसिक, बेसिक स्ट्रेंथ है वो है ये मिशन। इस एग्ज़ाम के लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है deep ocean mission. Deep ocean mission very very important.
गाइस याद रखना, यूनाइटेड नेशन ने twenty two zero two one से टू जीरो टू थ्री जीरो तक का जो ईयर है उसको decade of ocean science for sustainable development भी घोषित किया है। छह कंपोनेंट हैं डीप ओशन मिशन के: development of technologies for deep sea mining, development of ocean climate change advisory services, technological innovation, deep ocean survey, energy and fresh water, state of art marine centre for ocean biology. फिर समुद्रयान हमारा पहला manned submersible deep ocean exploration के लिए काम करेगा, हमें बताएगा ऑर्गेनिज्म, मिनरल्स, नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में। समुद्रयान को अक्टूबर 2021 के अंदर लॉन्च किया गया था और इंडिया वो दुनिया के उस एलीट ग्रुप का पार्ट बन गया है जिनके पास स्पेशलाइज्ड टेक्नोलॉजी है डीप सी के अंदर रिसर्च करने की। हमसे पहले आपको यूएस, रशिया, जापान, फ्रांस और चाइना के अंदर सेम चीज़ देखने को मिलती है। नवंबर की योजना फोकस कर रही थी इंडियन मैरीटाइम के ऊपर। Guys, it was focusing on Indian maritime. यहाँ पर आपको सबसे पहले ये दो बढ़िया चीज़ें देखने को मिलती हैं। पॉज करो, इसमें जितनी भी चीज़ें लिखी हैं इनको ध्यान से पढ़ो। यूएनसीटीएडी से लिंक करता है, ये बता रहा है कि ट्रेंड क्या है और रिसेंट एक्सपीरियंस क्या रहा है या ऑनगोइंग एक्सपीरियंस क्या रहा है। ठीक, जैसे ग्लोबलाइजेशन के अंदर आप देखोगे कि ट्रेंड क्या है, हमें ई कॉमर्स बढ़ाना है और उसके लिए क्या कर रहे हैं अभी हम लोग, कंटेनर ट्रैफिक वगैरह बढ़ा रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूरी पिक्चर, इसको आराम से डिकोड करो और पढ़ो। ठीक है, चलो फिर मैरीटाइम इंडिया विजन 2030 इंपॉर्टेंट है कि what is Indian maritime vision, क्या चाहते हैं हम लोग। मेनली है लॉजिस्टिक सर्विस को बेहतर बनाना। तो इसके अंदर आपको कोस्टल इरोजन के बारे में आपको पढ़ना है, कोरल माइनिंग के बारे में पढ़ना है, micro plastic, blue economy, Sagar initiative और सागरमाला। देखो भाई, योजना को डिकोड कर रहा हूँ प्रीलिम्स के लिए, है ना, नहीं तो एक एक योजना को ही पूरा एक्सप्लेन करने में, पूरा पढ़ाने में दो दो तीन तीन घंटे लग जाते हैं। ठीक, ध्यान से पढ़ना इनको, पढ़ ही लिया होगा आप लोगों ने, मैं तो बस आपको डिकोड करके दे रहा हूँ। भाई हमारी नेवी का नया एनसाइन है, ठीक है, नीचे वाला देख सकते हो। और यहाँ पर आपको ये राइट में एक चीज़ दिख रहा है, ऑक्टागनल शेप, ये इंपॉर्टेंट है। ये ऑक्टागनल शेप इंडियन नेवी की मल्टी डायरेक्शनल रीच को दिखा रही है। पर ख़ास बात यह है कि ये जो ऑक्टागनल शेप है, आप नीचे एक सील देख रहे होगे, छत्रपति शिवाजी महाराज जी की सील से इंस्पायर होकर हम लोगों ने ऑक्टागनल शेप ली है। ठीक, यही सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी। चलो, दिसंबर मंथ की योजना आर्किटेक्चर पे फोकस कर रही थी और आर्किटेक्चर पे फोकस करते हुए यहाँ पर एक आर्टिकल आया जो आया है हमारे बृहदेश्वर टेम्पल से रिलेट करते हुए। Brihadeeswara temple very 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 important, dedicated to Lord Shiva, located in Thanjavur Tamil Nadu. इसको बनाया राजा राजेश, इसको राजा राजेश्वर टेम्पल के नाम से भी हम लोग जानते हैं, राज राजेश्वर टेम्पल के नाम से जानते हैं। इसका एक और नाम है Dakshin Meru, Meru of the south, and it was built by Raja Chola one. UNESCO world heritage site का पार्ट है। The great living Chola temple इसी को ही कहा जाता है, ग्रेनाइट से बना है। विमान देश में सबसे बड़े विमानों में से एक है भाई साहब, इतना इंपॉर्टेंट है टेम्पल। राज राजेश्वर टेम्पल या बृहदेश्वर टेम्पल द्रविडियन आर्किटेक्चर का एक बहुत बड़ा प्रमाण है और आपको इसे पढ़ना है, इसको पढ़ना मत भूलना। इसके साथ, इसके साथ G twenty presidency of India, important article zoom करके दिखाता हूँ आप लोगों को। G twenty members, 85% global GDP, 75% global trade, two third of global population represent करते हैं। इंडियन प्रेसिडेंसी के बारे में बात करें, भारत को 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक की प्रेसिडेंसी मिली है। ठीक ठीक, जहां पर हमारा मंत्र है one earth one family one future, one earth one family one future. India की presidency will not only be a memorable one for the country but the future will also assess it as momentous occasion in the history of the world. G twenty, उन्नीस देश, एक यूरोपियन यूनियन, और हर साल इसकी प्रेसिडेंसी चेंज होती है। क्लियर। जेनेसिस 1999 के अंदर बनाया गया, एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के, के बाद as a forum of finance minister and central bank governors धीरे धीरे इवॉल्व हो गई, ग्लोबल प्रॉब्लम सॉल्व करने लगी। G twenty members, 19 countries plus European Union. In addition जितनी भी वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है सब आके यहाँ पर पार्टिसिपेट करती हैं। यहाँ पर देख लो, इंडिया से पहले इंडोनेशिया के पास था, इंडोनेशिया से पहले इटली के पास, इंडिया के बाद ब्राज़ील होगा, ब्राज़ील के बाद साउथ अफ्रीका के पास इसकी रहने वाली है। देखो बहुत बढ़िया भाई साहब, India, Brazil, South Africa. Try to understand, तीनों वो देश हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, तीनों चाहते हैं कि भाई हम तो यूएनएससी का पार्ट बन जाएंगे। ये लोगो और थीम है भाई हमारा, वासुदेव कुटुंबकम के ऊपर फोकस कर रहा है। पीछे लाइफ के बारे में बताया था ना, लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, उसी के ऊपर भी ये फोकस कर रहा है। ठीक है भाई, देखो दिसंबर तक हम लोगों ने कर लिया, अब अगली वीडियो में आप लोग जनवरी से लेकर अप्रैल तक का मेरे साथ कवर अप करोगे। ठीक है, बाकी जितनी भी ये चीज़ें हैं आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएंगी मेरे। जब थर्ड वाला लेक्चर आ जाएगा उसका लिंक आपको चैनल के सबसे ऊपर वाली साइड में मिल जाएगा, और ना मिले तो Telegram पे सर्च करना ये Brahmastra without any gap UPSC मिल जाएगा। Bye bye, take care, have fun, और पढ़ते रहो, प्रीलिम्स क्रैक करते रहो।